hai friends, आज आप लोगों के साथ गुलाब की एक बहुत सुंदर सी वैरायटी शेयर करने जा रहा हूँ। अगर देखकर आप इसको पहचान पाएँ तो कमेंट करके नाम जल्दी से बता दीजिएगा जो है। और मैं भी आपको इसका नाम दोस्तों बता देता हूँ। ये है फेमस गुलाब डबल डिलाइट, जिसको कई नर्सरी वाले आप जब कई पौधे परचेस कर लेते हैं तो वो एक प्लांट इसका सेल करते हैं। तो कुछ इस तरीके से मार्केट में इसका स्वैग जो है वो है बना हुआ। अगर दोस्तों हम इसके कलर की बात करें तो बहुत ही प्यारे कलर में ये आता है। कुछ इस तरीके से जो ये पीच कलर का होता है, बहुत लाइट पीच कलर है ये जो है। और जैसे जैसे ये दोस्तों ओपन होता जाता है, इसकी ये जो टोन्स हैं, मतलब ये जो पेटल्स हैं, इनके किनारे जो हैं ये पिंक कलर के होते चले जाते हैं और देखने में बहुत दोस्तों सुंदर लगता है। आँखों को एक अलग सी ही ये सुकून देता है, ठंडक देता है जो है। और पीछे से अगर मैं आपको दिखाऊं तो इस तरीके का दोस्तों ये रहता है। इसके बाद अगर दोस्तों मैं बात आपसे करूं तो इसकी जो खुशबू है ना, उसको शब्दों में बयां नहीं किया जा सकता, इतना प्यारा इसका जो है खुशबू है। और फर्स्ट टाइम होगा जब मैंने किसी फ्लावर प्लांट को जो है लगभग दोस्तों बारह तेरह बार इसको स्मेल किया, इतनी अच्छी स्मेल थी। फ़िलहाल मैं फ्लावर जो है कभी तोड़ता नहीं हूँ, तो इसके लिए मैंने इसको तोड़ा नहीं, लेकिन मेरा मन बनना था कि इसको मैं तोड़ लूँ, लेकिन मेरा ये थोड़ा सा अपना वो है, कभी भी मैं फ्लावर तोड़ता नहीं हूँ, क्योंकि मेरा अपना एक मानना है कि जो फ्लावर्स हैं वो प्लांट के लिए उसके बच्चे की तरह ही होते हैं जो है, तो इसलिए मैं कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाता हूँ। हालांकि कभी दोस्तों कटिंग अगर करनी पड़ती है तो मजबूरी होती है तो कटिंग कर देता हूँ जो है, लेकिन अपने निजी स्वार्थ के लिए कभी नहीं तोड़ता हूँ। तो इस तरीके देखिए इसमें बर्ड्स भी आई हुई हैं जो है, और ये थोड़ी सी स्लो ग्रोथ वैरायटी है। और मैं आपको इसकी दोस्तों थोड़ी सी लाइफ वगैरह बता देता हूँ। इसकी जो दोस्तों लाइफ रहती है वो लगभग दस दिन के आसपास है, और जब ये छः सात दिन का हो जाता है तो थोड़ा सा गंदा लगने लगता है, तो पाँच छः दिनों तक दोस्तों काफ़ी अच्छा लगता है, मतलब आप देख के इसको जो एंजॉय कर सकते हैं। उसके बाद ये थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है। और जो मैं आपको लाइफ बता रहा हूँ वो अक्टूबर से लेकर मार्च तक की बता रहा हूँ, गर्मियों के टाइम पे ये कम भी चल सकता है। अगर दोस्तों हम इसकी ग्रोथ की बात करें तो ये हमारे यहाँ लगभग जो है ग्यारह महीने इसको हो गए हैं जो है, और अभी इसकी जो ग्रोथ है वो लगभग अगर मैं ऐसे बताऊं प्लांट की ग्रोथ दोस्तों यहाँ से लेके जो है और यहाँ तक की ग्रोथ अगर मैं आपको बताऊं जो है, तो ये दोस्तों लगभग एक फिट के आसपास होगी जो है। जितनी भी बेसल शूट्स आई वो छोटी रहीं, बहुत ऊंची नहीं गई हैं। एक मैंने जो इसकी और ख़ास बात नोट की है वो ये है कि जैसे ये दोस्तों बड बनाता है, इसके किनारे से जो स्टेम्स निकलती हैं उनमें ही जो है न्यू बड आ जाता है। इस तरीके से कहने के लिए एच टी रोज़ है दोस्तों, एक स्टेम पे एक ही इसमें गुलाब आता है, लेकिन इसकी साइड ब्रांचेस बहुत जल्दी से एक्टिव होती हैं।
ब्लाइंड शूट की प्रॉब्लम काफ़ी कम है, क्योंकि जैसे इसमें चार पांच पत्ते निकलते हैं साइड से, वहाँ पे एक छोटी सी बड बन जाती है। अभी भी अगर आप देखेंगे एक फूल आया हुआ है और ये दोनों जो हैं एक्टिवेट हो चुकी हैं जो है। आप इसको दोस्तों जो हम कट करेंगे, जैसे आप देख रहे हैं एक स्प्राउटिंग ये भी आई हुई है, तो हम इसको दोस्तों यहाँ से कट कर देंगे जो है, क्योंकि ये वाली जो ब्रांचेस हैं काफ़ी ज़्यादा एक्टिवेट हो चुकी हैं इसलिए। अगर दोस्तों यहाँ पे ये ब्रांचेस एक्टिवेट नहीं होती तो हम इसको बस यहाँ से कट कर देते, ठीक है। यहाँ अगर आपको ज़्यादा कमज़ोर लगती है ये चीज़ तो आप कट कर सकते थे। वैसे क्या होता है कि इसमें साइड में बहुत जल्दी बड डेवलप हो जाती हैं, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा हार्ड कट इसका कभी नहीं करना है, बहुत ज़्यादा हार्ड प्रूनिंग नहीं करनी है जो है, ये चीज़ आपको थोड़ी सी ध्यान रखनी है। और ये वैरायटी दोस्तों बहुत ज़्यादा फास्ट ग्रोथ नहीं लेती है, बहुत ज़्यादा स्लो ग्रोथ भी नहीं लेती है, एक बीच वाले पॉइंट पे चलती है। ग्रोथ लेगी तो लेती चली जाएगी, रुकेगी तो रुक जाएगी। कुछ इस तरीके से इसका मैंने नेचर जो है वो नोट किया है। और फोलिएज वगैरह अगर आप देखें काफ़ी अच्छा चल रहा है जो है। इस बार दोस्तों इसके पीछे डाई बैग लग गया था, मैं आपको थोड़ा सा दिखाता भी हूँ। कई स्टेम्स मैंने जो है वो कट भी कर दी इसकी जो है, एक में ये लगा हुआ है और एक में ये, और कई हमने स्टेम्स इसकी कट कर दी थी। तो कभी-कभी दोस्तों डाई बैग इस तरीके से कुछ पीछे लग जाता है कि आपको उससे पीछा छुड़ाना मुश्किल पड़ जाता है। फंजीसाइड का स्प्रे मैंने इस पर कई बार किया है मगर उतना रिजल्ट नहीं मिल पाया था, क्योंकि क्लाइमेट कंडीशन कुछ ऐसी थी आइडियल डाईबैक के लिए कि वो पीछा नहीं छोड़ रहा था। फिर दोस्तों हमने फाइनली अब इसको जो है अपने इस पॉली बैग में शिफ्ट किया हुआ है। इसके अंदर अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये देखिए पॉट में है, ऐसा नहीं है पॉली बैग में, ये बारह इंची के पॉट में लगा हुआ है। इसके अंदर ये हमारा जो है एक्सपेरिमेंट चल रहा है, उसके तहत हमने इसको शिफ्ट कर दिया है। और ग्रोथ काफ़ी प्यारी तरीके से इसमें आ रही है जो है। और इसको दोस्तों कल ही मैंने जो है डीएपी भी दी है, क्योंकि न्यू ग्रोथ जब आपकी इस तरीके से आती है तो आप बारह इकसठ दें या तो फिर डीएपी दें। मुझे डीएपी का रिजल्ट ज़्यादा बेस्ट लगता है तो मैं पर्सनली डीएपी यूज़ करता हूँ, उसी की मैं राय भी देता हूँ जो है। क्योंकि दोस्तों डीएपी देने से उसमें नाइट्रोजन और जो आपका फास्फोरस होता है वो इन जो न्यू शूटिंग होती है इसको काफ़ी ज़्यादा एक्टिवेट रखता है, ये ब्लाइंड शूट में कन्वर्ट नहीं होती हैं। होता क्या है कि कई बार आप जब अपना प्लांट लगाते हैं तो मान लीजिए जैसे ये स्प्राउटिंग चल रही है तो कुछ तो बढ़ जाएंगी और कुछ वहीं पे रुकी रह जाएंगी। तो अगर आप डीएपी देते हो या बारह इकसठ देते हो तो ये आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन दोस्तों इन चीज़ों का असर केवल तब हो सकता है जब आपकी रूट्स नेचुरली अच्छी हों। तो उसके लिए हमने ये अपना जो है एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और इसका रिजल्ट बहुत प्यारा मिल रहा है। आगे आपसे शेयर भी करूँगा जो है, कुछ टाइम आपको थोड़ा सा और वेट करना पड़ेगा और मैं आपसे वो रिजल्ट जो है वो शेयर करूँगा।
क्योंकि हमें ये एक्सपेरिमेंट करते हुए भी दोस्तों लगभग जो है चालीस दिन के या पचास दिन के आसपास हुआ है अभी जो है। तो मैं सोचता हूँ थोड़ा सा इसको जांच परख के शेयर किया जाए, नहीं तो दोस्तों क्या होता है कि कई लोग फिर पीछे लग जाते हैं आपके कि आपने ये चीज़ बताई और मेरा पौधा मर गया। आधी अधूरी बात वो बताते हैं, तो कई और लोगों में भी जो है थोड़ा सा वो एक भ्रम फैलता है कि शायद ही गलत नॉलेज दे रहे हैं, जिसके चलते लोगों के प्लांट जो हैं वो ख़राब हो रहे हैं। तो थोड़ी सी इमेज भी ख़राब होती है उससे, तो आप लोग ये चीज़ समझते होंगे, इसलिए अभी तक शेयर नहीं किया है। फ़िलहाल रिजल्ट बहुत प्यारा है जो है, और नॉर्मल फर्टिलाइज़र दोस्तों मैंने दिया है, मैं आपसे कुछ भी नहीं कहूँगा कि मैंने ये एक्स्ट्रा दिया है वो दिया है, ठीक है। नॉर्मली अगर आप देते हो अपने प्लांट पे फर्टिलाइज़र तो काफ़ी प्यारा आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। आज मैग्नीशियम का स्प्रे किया था, मैं आपको थोड़ा सा दिखा भी देता हूँ जो है। इस तरीके से जो है इसके निशान भी आए हुए हैं, क्योंकि अब मैं दोस्तों इसको प्रॉपर फीडिंग दूंगा जो है, ताकि अच्छे से ग्रोथ जो है वो ले पाए। और ये छोटे-छोटे पौधे भी मैंने इसमें बड़ी-बड़ी पॉलीथीन में पैक किए हुए हैं। फ़िलहाल इनको दोस्तों हमने आठ इंची पॉट में लगाया हुआ है। ये देखिए कितना छोटा सा गुलाब है और बहुत प्यारा लग रहा है जो है। तो कुछ इस तरीके से अभी थोड़ी सी मेहनत चल रही है, आगे भी मैं आपसे चीज़ें जो हैं वो शेयर करूँगा। अभी थोड़ा सा इनको मैं सेट कर रहा हूँ इन प्लांट को, अगर आप देखेंगे तो थोड़ी सी सफाई वगैरह चल रही है जो है, और आप देख के भी समझ पा रहे होंगे जो है। तो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर मिलेगा। शाम में आप व्हाट्सएप के थ्रू पूछ सकते हो, बहुत ज़रूरत आपको लग रही है तो आप कॉल भी कर सकते हो, लेकिन शाम में ही करें ताकि मैं आपको अच्छे तरीके से रिस्पांस दे पाऊँ। दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.